तो दोस्तों यदि आप कोई जौब या बिजनेस कर रहे हैं तो आपके पास कापी सारा वर्क लो रहता होगा और डेली बेजिस पे आपके कोई न कोई काम पेंडिंग तो रहते ही होगे और जब आप next day अपने office पे आते हैं तो में भी हो सकता है उन मेंसे कापी सारा work आप बूल भी जा चुके हो और हो सकता है उन मेंसे कापी सारे work important भी हो और जब हमें वो work याद आता है तब तो हो सकता है कापी देर हो चुकी हो और उन एक चोटी सी गलती के कारण कापी बड़ कीजिएगा क्योंकि दोस्तों इस वीडियो के जरिये में एक ऐसे के बारे में explain करने वाला हूं जो कि 100% फ्री है और आपको डेली बेजिस पे अपना रिमाइंड करवाता रहेंगा तो ज्यादा डीटल में समझने के लिए बीना समय गवाय हम सीधा अपन चलते अपने PC में औ desktop reminder 2 क्योंकि दोस्तों यह simple and easy to use software है और सबसे खास बाब तो यह है कि यह 100% free है इसको use करने के लिए आपको एक भी पैसा खजने की जरूरत नहीं है आला कि इसका एक pro version भी available है लेकि pro version में suggest नहीं करूंगा क्योंकि दोस्तों task को remind करने की जो basic needs होती है वो needs यहाँ पे free version में ह fulfill हो जाती है तो हमें pro version में जाने की कोई जरूरत नहीं है अब दोस्तों इसको download करने के लिए video की description में चले जाए वहाँ पे मैंने download link दे रहा है वहाँ से आप click करके इस software को download कर सकते हैं और download करने के बाद इसे install कर लीजिए और install करने के बाद इसे open कर लीजिए अब दूस्त है उसका description यह दे दिजिए उसके बाद यहाँ पर task का category select कर लीजिए कौन से category में आएगा उसके यहाँ पर नोट आपको देना है यहाँ इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर टाइम सेट करना है और उसके बाद यहाँ पर कितने बज़े आपको रिमाइंडर चाहिए ठीक है और उसके बाद यहाँ पर urgency का एक option है, यदि आपको कोई urgency है, एक दिन, दो दिन पहले आपको remind चाहिए, तो वो भी यहाँ पर आप set कर सकते हैं, उसके बाद सबसे last वाला option है recurrence, मैंस कि यदि आपको repeated को reminder चाहिए, for example, every year, every two year, यापर month wise कोई reminder चाहिए, weekly, day wise यापको reminder चाहिए, तो आप अपने needs के इसाब से यहाँ पर set कर सकते हैं, for example, माल लेजिए, आपने यहाँ पर कोई बड़े से related task को यहाँ पर set किया हुआ है, तो बड़े every year आता है, तो यहाँ पर everyone यह reminder देता रहेगा और उस जब तक आप इस software को आप instruction नहीं दोगा कि यह task मेरा complete हो चुका है, तब तक आपको यह every five minutes, ten minutes में आपको remind करवाता रहेगा, तो दोस्तों कैसा लगा आज का मेरा यह topic, I hope आज के इस topic के जड़िए आपको कुछ नया सिखने को मिला होगा, और यदि आज का मेरा यह वीडियो आपको पसंद आता है, तो इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए, और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो